नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज हम दो रंग का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाए हैं। इसे आप किसी भी लेडीज़ प्रोजेक्ट में डालें या बच्चों के प्रोजेक्ट में डालें, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसे बनाने के लिए चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा। तो डिज़ाइन बनाने के पहले आपसे गुजारिश है कि यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। यहाँ पे आपको प्रतिदिन एक नया डिज़ाइन देखने को मिलेगा और नए नए और ढेर सारे डिज़ाइंस देखने के लिए आप मेरे पुराने वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से है। तो दो फंदा सीधा बुनेंगे, पहला स्लिप कर लेंगे, अगला फंदा सीधा, फिर दो फंदे को स्लिप करेंगे, नेक्स्ट दो फंदे सीधे, नेक्स्ट दो फंदे ऐसे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, अगले दो फंदे सीधे बुनेंगे, नेक्स्ट स्लिप करेंगे। तो इन्हीं चार फंदों को, यानी दो फंदों को सीधा बुनना है और दो फंदों को स्लिप करना है, इन्हीं चार फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। तो ये हमने दो फंदा स्लिप किया, यानी अगला दो फंदा हमें सीधा बुनना है, नेक्स्ट दो फंदा स्लिप करना है, अगला दो फंदा हमें सीधा बुनना है, दो फंदे स्लिप, फिर दो फंदा सीधा, स्लिप, दो फंदा सीधा। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेना है। ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है और रॉन्ग साइड से। तो ये दो फंदे हमने बुने थे, तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और अगले फंदे को उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए ये दो फंदा हमने स्लिप किया था तो इसे वापस स्लिप कर लेंगे, और ये दो फंदा हमने आगे से सीधा बुना था तो पीछे से इन दोनों को उल्टा बुन लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे स्लिप कर लेंगे, नेक्स्ट दो फंदे उल्टा, दो फंदा स्लिप करना है और अगले दो फंदे को उल्टा बुनना है। तो दो फंदा स्लिप करते हुए और दो फंदा उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। अब ये डिज़ाइन का तीसरा लाइन है और सामने से है।
तो तीसरी लाइन में हम अपना दूसरा कलर अटैच कर लेंगे। पहला फंदा सीधा बुन लेंगे, नेक्स्ट फंदा स्लिप कर लेंगे, ये हम स्लिप कर लेंगे। अब देखिए ये दो फंदे हमने स्लिप किए थे, तो अब इन दोनों फंदों के बाद वाली जगह पे हम सिलाई डालेंगे और एक लूप निकाल लेंगे। अब ये दोनों फंदे जो स्लिप किए गए थे अब उनको सीधा बुन लेंगे और अब इन दोनों फंदों को इस लूप के अंदर से निकाल लेंगे। अब देखिए ये दो फंदे हमने पिछली लाइन में सीधे बुने थे तो इन्हें हम स्लिप कर लेंगे। अब ये देखिए ये दो फंदे स्लिप किए गए हैं, ये दो फंदे स्लिप किए गए हैं। तो इन दोनों फंदों के बाद हम ऐसे सिलाई डालेंगे। ये हमने किसी फंदे में नहीं डाला है, बल्कि दोनों फंदों के बाद जो स्पेस है उसमें डाला है और एक लूप निकाल लेंगे। उसके बाद इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। अब लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके नीचे से, इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे, नेक्स्ट दो फंदे स्लिप कर लेंगे। फिर ये दो स्लिप किए हुए फंदे हैं तो इनके बाद हम ऐसे सिलाई डालेंगे और एक लूप निकाल लेंगे। अब इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। लूप को उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे स्लिप कर लेंगे। इसी तरह हम पूरी लाइन बुन लेंगे। लास्ट फंदा एज स्टिच है उसे हम सीधा बुन लेंगे। अब रॉन्ग साइड से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे। अब ये जो दो फंदे हैं हमारे बुने हुए, उसको देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे और पहले इसको हम बुन लेंगे। अब इस फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब पहले इस फंदे को हम आगे लाएंगे और अब इस बुने हुए फंदे को उल्टा बुन लेंगे। यानी दोनों फंदों को हमने एक एक फंदे के आगे और पीछे कर दिया। अब दो बुने हुए फंदे के बीच में ये दो स्लिप किए हुए फंदे आ गए। फिर से देखिए, ये हमारा बुना हुआ फंदा है, इसको ऐसे आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे और इसको उल्टा बुन लेंगे। अब इस फंदे को हम बिना बुने उतार लेंगे। अब पहले ये स्लिप किया हुआ फंदा हम लेंगे और बुने हुए फंदे को एक फंदे के बाद कर लेंगे। अब इसको उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए दोनों फंदों के बीच में दो उल्टे फंदे, दो स्लिप किए हुए फंदे आ गए। ये जो बुने हुए फंदे हैं उनको एक फंदे के आगे और एक फंदे के पीछे करना है। देखिए ये हमने ऐसे किया हुआ है। ऐसे ही हमें इस बुने हुए फंदे को स्लिप किए हुए फंदे के पहले बुनना है। तो या तो हम इसको ऐसे जगह बदल के अब बुन लें और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लें। और ये देखिए दूसरे वाले स्लिप किए हुए फंदे को भी हम ले लेते हैं और तब इसको उल्टा बुनते हैं। दोनों के बीच में देखिए दो स्लिप किए हुए फंदे आ गए। बुने हुए फंदे को स्लिप किए हुए फंदे के पहले ला देना है और इसे उल्टा बुन लेना है। स्लिप किया हुआ फंदा वापस स्लिप ही कर लेना है। अब ये दूसरा फंदा है, इसको स्लिप किए हुए फंदे के बाद कर देना है और उल्टा बुन लेना है। अब ये दो फंदे हैं, इनको एक फंदे के पहले और दूसरे को एक फंदे के बाद कर लेना है। तो ऐसे आगे से सिलाई डालिए और ये बुना हुआ फंदा इसे पहले उल्टा बुन लें। अब स्लिप किए हुए फंदे को वापस स्लिप कर लें। अब ये दूसरा स्लिप किया हुआ फंदा पहले इसको ले लें और अब इस फंदे को, बुने हुए फंदे को वापस उल्टा बुन लें। पांचवी लाइन और सामने से अब बेस कलर से यानी से सभी फंदे सीधे बुन लिए जाएंगे।
बुने हुए फंदे और स्लिप किए हुए फंदे, सभी फंदे बेस कलर से सीधे बुन लिए जाएंगे। पांचवी लाइन में सभी फंदे सीधे बना लिए गए और छठी लाइन में या रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। सेवेंथ रो और फ्रंट साइड प्राइमरी कलर के ऊन से दो फंदा स्लिप कर लेंगे, नेक्स्ट दो फंदा सीधा, दो फंदा स्लिप कर लेंगे। अब देखिए ये सेकेंडरी कलर के जो दो फंदे दिखाई दे रहे हैं इन्हें ही हमें स्लिप करना है और नेक्स्ट दो फंदा सीधा बुनना है। देखिए ये सेकेंडरी कलर वाले दो फंदे हैं, ये दोनों फंदे जो इकट्ठे हुए हैं इन्हें हमें स्लिप करना है और दो फंदे हमें सीधा बुनना है। ये सेकेंडरी कलर वाले दो फंदे हैं, इन्हें हमें स्लिप करना है और नेक्स्ट दो फंदे सीधा बुनना है और लास्ट में भी दो फंदे तो उसे हम स्लिप कर लेंगे। तो हमने सेवेंथ रो कंप्लीट कर लिया। एट्थ रो और रॉन्ग साइड से स्लिप किए हुए फंदे स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे उल्टा बुन लेंगे। स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे, बुना हुआ फंदा उल्टा, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे और बुना हुआ फंदा उल्टा। नाइन्थ रो और फ्रंट साइड सेकेंडरी कलर के ऊन से। अब देखिए ये जो दो फंदे हमने स्लिप किए थे तो दो फंदे के बाद ये देखिए छेद दिखाई दे रहा है, इसमें हम ऐसे सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे और ये दो फंदे जो स्लिप किए गए थे अब उन्हें सीधा बुन लेंगे और लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे स्लिप करना है। अब देखिए ये दो फंदे स्लिप किए हुए हैं तो इन दोनों फंदों के बाद दूसरी और तीसरी सिलाई के बीच में ऐसे हम सिलाई डालेंगे, दूसरे और तीसरे फंदे के बीच में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे। अब इन दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे, लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे स्लिप किए हुए फंदे के बाद दूसरी और तीसरी फंदे के बीच में सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे। अब दोनों फंदों को जिसके बाद से यह लूप निकाला गया है उसे सीधा बुन लेंगे। लूप को उठाएंगे और स्लिप किए हुए फंदे को इसके अंदर से निकाल, लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके नीचे अंदर से निकाल लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे स्लिप कर लेंगे। अब देखिए ये फिर दो फंदे स्लिप किए हुए आए हैं, तो दूसरे और तीसरे फंदे के बीच में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे। अब दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे, लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे स्लिप करना है। दूसरे और तीसरे फंदे के बीच में सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे। अब दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे, लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। अगले दो फंदे स्लिप करना है। तो ऐसे ही ऐसे ही करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। अब लास्ट में ये दो फंदे स्लिप किए हुए हैं, तो ऐसे हम सिलाई डालेंगे और लूप निकालेंगे। अब दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे, लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके नीचे से ऐसे निकाल लेंगे। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे। अब देखिए ये स्लिप किया हुआ फंदा, तो इसको हम दाहिनी सिलाई में ले लेंगे और ये बुना हुआ फंदा है इसको इस स्लिप किए हुए फंदे के बाद कर लेंगे और उल्टा बुन लेंगे। अब दूसरी तरफ से बुना हुआ फंदा हम ऐसे सामने से सिलाई डालेंगे और इसे उल्टा बुन लेंगे और अब स्लिप किया हुआ फंदा इसके बाद कर लेंगे। अब यहाँ पे दूसरी तरफ से ये स्लिप किया हुआ फंदा ले लेंगे और बुने हुए फंदे को इसके बाद कर लेंगे और बुने हुए फंदे को वापस उल्टा बुन लेंगे। यानी इन दो बुने हुए फंदे के बीच में एक इधर से और एक इधर से, तो दोनों तरफ से दो फंदे आ जाएंगे और इन दोनों स्लिप किए हुए फंदे को वापस हमें स्लिप करना है, इसे बुनना नहीं है। बुने हुए फंदे को देखिए देखिए स्लिप किए हुए फंदे के बीच में हमने दोनों बिना बुने बुने हुए फंदे के बीच में हमने दोनों स्लिप किए हुए फंदे को कर लिया है। और अब बुने हुए फंदे को उल्टा बुन लेंगे और स्लिप किए हुए फंदे को वापस स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे को उल्टा बुन लेंगे। तो इसी तरह हमें अब इन दो बुने हुए फंदे के बीच में दोनों साइड से एक एक स्लिप के और फंदा ले लेना है और इन स्लिप के हुए फंदे को वापस हमें स्लिप ही करना है, इन्हें बुनना नहीं है। तो ऐसे हम सामने की तरफ से इसमें सिलाई डालेंगे ऐसे और उल्टा बुन लेंगे और अब स्लिप के हुए फंदे को दाहिनी सिलाई में ले लेंगे और वापस इसे स्लिप कर लेंगे। अब दूसरे स्लिप किए हुए फंदे को पहले दाहिनी सिलाई में ले लेंगे, अब बुने हुए फंदे को बाएं सिलाई में लेके और वापस इसे उल्टा बुन लेंगे। सामने स्लिप किए हुए फंदे को पहले छोड़ देंगे, बुने हुए फंदे को पहले सामने की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे, उल्टा बुन लेंगे। अब स्लिप किए हुए फंदे को दाहिनी सिलाई में ऐसे चढ़ा लेंगे। ये दूसरी तरफ से स्लिप किए हुए फंदे को पहले हम ले लेंगे, बुने हुए फंदे को अभी छोड़ देंगे, स्लिप किए हुए फंदे को पहले दाहिनी सिलाई में ले लेंगे और अब बुने हुए फंदे को इसके बाद ऐसे कर लेंगे और बुने हुए फंदे को वापस उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए इन दोनों फंदों के बीच में दो स्लिप किए हुए फंदे आ गए। इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे सभी बुने हुए फंदे के बीच में दो दो स्लिप किए हुए फंदे आ गए। देखिए, और अब प्राइमरी कलर से सभी फंदे सीधे बुन लेंगे। तो प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे सीधे बुन लिए गए हैं। अब रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। देखिए ये छः लाइन का डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। ये छः लाइन का डिज़ाइन और ये छः लाइन का डिज़ाइन। तो अब इन्हीं बारह लाइनों को हमें वापस बना, बनाना है।
अब फिर डिज़ाइन बनाने के लिए हमें बेस बनाना होगा, यानी कि अब फिर प्राइमरी कलर से दो फंदा सीधा बुनेंगे। और देखिए ये दो फंदे हमारे सेकेंडरी कलर वाला इकट्ठे हो गए हैं, यानी इन्हें हमें स्लिप करना है। फिर दो फंदे सीधे, दो फंदा स्लिप करना है, दो फंदा सीधा। देखिए ये सेकेंडरी कलर वाले दोनों फंदे हैं तो इन्हें हमें स्लिप करना है और दो फंदा सीधा, दो फंदा स्लिप करना है, दो फंदा सीधा, यानी हमारा पहला लाइन। और रॉन्ग साइड से स्लिप किए हुए फंदे स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे उल्टा बुन लेंगे। तो ये हमारे डिज़ाइन का बेस तैयार हो गया। अब सेकेंडरी कलर से बुन से बुनेंगे तो ये जो फंदा दो हमने फंदा बुना है तो अब की इन दोनों फंदों को हमें स्लिप करना है और ये जो दो स्लिप किए हुए फंदे हैं तो इनके बाद ऐसे सिलाई डालना है और सेकेंडरी कलर से एक लूप निकालना है। फिर इन दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे और लूप को इन दोनों फंदों के ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। नेक्स्ट दो फंदे स्लिप करना है, फिर दो फंदे के बाद दूसरे और तीसरे के बीच में सिलाई डाल के एक लूप निकालना है। फिर इन दोनों फंदों को सीधा लूप उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लें। तो इसी तरह दो फंदा को बुनते हुए और दो फंदा को स्लिप करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। और रॉन्ग साइड से इन बुने हुए फंदों के बीच में दोनों साइड से एक एक स्लिप किया हुआ फंदा हमें लाना है। तो पहला फंदा स्लिप किया, ऐसे सामने की तरफ से इसको उल्टा बुन लेंगे। अब स्लिप किया हुआ फंदा इस पे ले लेंगे और दूसरी साइड से स्लिप किया हुआ फंदा ले लेंगे और उसके बाद बुने हुए फंदे को उल्टा बुन लेंगे। सामने की तरफ से बुने हुए फंदे को पहले उल्टा बुनेंगे, अब स्लिप किए हुए फंदे को इस पे चढ़ा लेंगे। अब दूसरी तरफ से पहले स्लिप किए हुए फंदे को हम दाहिनी सिलाई में ले लेंगे, अब बुने हुए फंदे को उल्टा बुन लेंगे। तो पूरी लाइन हमें ऐसे ही कंप्लीट कर लेना है।
अब सभी फंदे प्राइमरी कलर से सीधे और पीछे की तरफ से सभी फंदे उल्टे। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और रॉन्ग साइड से ऐसा। छः लाइन का ये डिज़ाइन है। दो लाइन प्राइमरी कलर से बनाने के बाद दो लाइन सेकेंडरी कलर और फिर दो लाइन प्राइमरी कलर। तो अगला डिज़ाइन बनाने के लिए फिर दो लाइन प्राइमरी कलर से, दो लाइन सेकेंडरी कलर से, दो लाइन प्राइमरी कलर से, यानी दो डिज़ाइन के बीच में यहाँ पे चार लाइन प्राइमरी कलर से हो जा रहा है। तो छः लाइन का ये डिज़ाइन है। और तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको डिज़ाइन अच्छा लगा है तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को आप अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।